निर्मला सितारबंजी और उनकी टीम को मैं citizen friendly, development friendly और future oriented बजेट के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ ये देश को समरुद्ध और जन जन को समर्थ बनाने वाला बजेट है इस बजेट से गरीब को बल मिलेगा, युवा को बहतर कल मिलेगा इस बजेट के माध्यम से मध्यमबर को प्रगती मिलेगी, विकास की रप्तार को गती मिलेगी इस बजेट से टैक्स व्यवस्था का सलरी करना होगा, इन्फास्ट्रक्चर का आधुनी करना होगा ये बजेट उद्यम और उद्यमियों को मजबुत बनाएगा, देश के विकास में महिलाओं की भागिदारी को और बढ़ाएगा ये बजेट सिक्षा को बहतर बनाएगा, आर्टिफिशल इंटलिजन्स और स्पेस रिसर्च के लाब को लोगों के बीच पहुँचाएगा इस बजेट में आर्थिक जगत के रिफॉर्म भी है, आम नागरिक के लिए इज अफ लिविंग भी है और साथ ही गाव और गरीब का कल्यान भी है, ये बजेट एक ग्रीन बजेट है, जिसमें परियावरान, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी, सोलार सेक्टर पर विशेस बल दिया गया है पिछले पांच साल में देश निराकरचा के मातावरन को पीछे छोड़ चुका है, उस में मातावरन से बहार निकल गया है अज देश उम्मीदों से भरा हुआ है, आत्म विश्वास से भरा हुआ है बिजली, गैज, सड़क, गंदकी, ब्रस्टाचार, वी आईपी कल्चर, अनेक अनेक कठिनाईया, सामान ने मानवी को, अपने हक के लिए, जद्दो जहाद की जिंदगी, याने एक प्रकार से खुच से ही उसको जूजना पड़ता था उसको कम करने के लिए हमने लगाता प्रयास किये है, सफलता में मिली है, आज लोगों के जीवन में नई आकांच्छाएं और खुप सारी अपेक्षाएं हैं ये बजेट देश को विश्वाद दे रहा है कि इने पूरा किया जा सकता है, ये विश्वाद दे रहा है कि दिशा सही है, प्रोसेस ठीक है, गती सही है और इसलिए लक्ष पर पहुंचना भी निश्चित है ये बजेट आशा, विश्वार और आकांच्छा का बजेट है, ये बजेट 21 सदी के भारत की अपेक्षाओं को पूरा करने और न्यू इंडिया के निर्मान में एक एहम कड़ी साबित होगा ये बजेट वर्थ 2022 यानि आजादी के 75 वर्ष से जुड़े संकल्पों को पूरा करने में देश का मार्ग निर्धारन करेगा पिछले पांच वर्ष हमारी सरकार ने गरीब, किसाम, दलीद, पीडीद, सोसित, बंचित को ससक्त करने में एमपावर करने के लिए अनेक भीत कदम उठाए अब अगले पांच वर्षों में यही एमपावर्मेंट उन्हें देश के विकास का पावर हाउस बनाएगा पांच लाग करोड डॉलर की अर्थे बवस्ता के सपनों को पूरा करने की उर्जा देश को इसी पावर हाउस से मिलेगी बजेट में क्रिसी छेत्रे में स्ट्रक्शल रिफार्म के लिए नई योजनाओं का एलान किया गया है पी एम किसान सम्मान निजी के माध्यम से किसानों को सीधे लगभग 87,000 करोड 87,000 करोड रुपिय का ट्रांस्पर हो या 10,000 से ज़्यादा फार्मर प्रडूसर और नैशन एप्पी ओ का संकल्प मच्वारों के लिए प्रधान मंत्री मत्स्य संप्रदा योजना हो या नेशनल वेर हाउसिंग ग्रीड की स्थापना ये योजना है वर्स 2022 तक किसानों की आए दो गुनी करने में प्रभावी भूमी का निभाएगी ग्रामीन अर्थेववास्ता में निवेश बढ़ाने से गाउं में ही रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेगी जन शक्ति के बिना जल संचय संभव नहीं है जल संचय जन अंदोलन की भावना से ही हो सकता है इस बजेट में वर्तमान ही नहीं भावी पीडी की चिंता साप साप नजर आती है स्वच्छ भारत मिशन की तरफ हर गर जल का भ्यान देश को जल संकर से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम बनाएगा बजेट में लिए गए फैसले अगले दसक की निव मजबूत करने के साथ ही नव जबानों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगे ये बजेट आपकी अपेट्षाओं का आपके सपनों का आपके संकल्पों का भारत बनाने की दिशा में एक एतिहासिक कदम है मैं कल काशी में इस विशेपर विस्तार से बात्चित करने वागा हूँ लेकिन आज मैं फिलहाल फिर एक बार वित्नमंत्री और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और भारत के समी नागरीकों को उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुबकावनाई देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद